कौशल विकास और उद्द्यम शिलिता मंत्राले ने Transforming Lives, Building Futures, North East में Skill Development and Entrepreneurship की एक विशिश पहल की शुरुवात की है इस पहल के तहट North East के धाई लाख युवां को प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना PMKVY National Apprenticeship Promotional Scheme, NAPS और जनशिक्षन संस्थान JSS सहित कई योजनाओं में कौशल प्रशिक्षन दिया जाएगा सरकार ने Inclusive Development और उद्यमशीलिफ प्रतिभा को बढ़ावा देने के लिए 360 करोड रुपे का फंड दिया है पिछले 9 वर्षों में MSDE ने North East क्षेत्र में ITI की नेटवर्क की संख्या बढ़ा कर 106 कर दी है राश्ट व्यापी स्तर पर Apprenticeship Training में उद्योगों और युवाओं दोनों की भागितारी बढ़ाने के लिए कौशल विकास और उद्यम शिलिता मंतराने की ओर से नई पहल करते हुए Direct Benefit Transfer यानी DBT की शुरुवात की गई है इस पहल की शुरुवात करते हुए कौशल विकास और उद्यम शिलिता मंतरी शुरी धर्मेंदर प्रधान ने एक लाग प्रशिक्षों को लगभग 15 करोड उपे विद्रित किये थे MSDE ने Apprenticeship कारक्रमों को बढ़ावा देने के लिए प्रशिक्षुता कारे बढ़ाना विशय पर चिंतन शिविर का भी आयोजन किया था इस सत्र का मुख्य पहलू अन्ने केंद्रिये और राज्य सरकारों उद्योग निकायों और निजी क्षेतर सहित विबन संस्थाओं की भूमिका और जिम्मेदारी को पढ़ाना था तीन सेशन में आयोजित चिंतन शिविर में Apprenticeship को और प्रभावी बनाने के विशय पर मन्थन किया गया आज Apparel Industry सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाले सेक्टरस में से एक है खास्त दोर पर देखा जाए तो यही एक ऐसा सेक्टर है जहां पर सबसे ज़्यादा महिलाईं काम करती है इसलिए विबन एमपावर्मेंट को बल प्रदान करने के लिए Apparel Made Ups and Home Furnishing Sector Skills काउंसिल महिलाओं को कोशल प्रशिक्षन के जरिए आत्म नेभर बनाने के लिए लगातार प्रयास कर रही है इसका परिडाम भी देखने को मिला हा है आज काउंसिल के प्रयासों से महिलाईं जागरोप हुई है और कोशल की शक्ती को समझने लगी है देखिए हर चनिवार सुभा 9 बजे आपकी बात डीब राज राना के साथ फिर दूर्दर्शन पर इस कारक्रम के प्रयोजक हैं कोशल भारत कुशल भारत और सह प्रयोजक हैं अपिरल मेड़ अप्स एंड होम फरनिशिंग सेक्टर स्किल काउंसिल